नमस्कार, हर हर गंगे, जय मां गायत्री, जय मां जगदम्बा। भाग्य बदलने की क्षमता शक्ति में है। कुछ भी बदलाव बिना शक्ति के संभव नहीं है और यह शक्ति मां जगत जननी मां जगदम्बा के सहारे चलती है, मां दुर्गा के सहारे चलती है, मां गंगा यमुना सरस्वती के सहारे चलती है। जल, नदी, संगम, भाग्य परिवर्तन, बदलाव बिना शक्ति के संभव नहीं है। मित्रों, सात दिनों का आज हम आपको कार्य बताएंगे। सात दिनों में हम क्या-क्या करवाएंगे आप अपनी स्क्रीन पर भी आनंद पूर्वक देखते रहिएगा। स्क्रीन पे भी चलेगा कि किस तारीख को क्या होने जा रहा है, उसी के अनुसार आप इसका लाभ ले सकते हैं। सोलह जनवरी को मकान, वाहन, सुख की कमी है अगर आपके जीवन में, चौथे भाव से संबंधित कोई पीड़ा है तो उसका भाग्य परिवर्तन, उसका इलाज, उसका प्रयोग हम सोलह जनवरी को करेंगे। आप अपने जीवन में मकान का सुख, वाहन का सुख या किसी भी प्रकार का सुख, चतुर्थ भाव हमारे सुख का है, यह आप सोलह जनवरी को प्राप्त कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करवा लीजिएगा। सत्रह जनवरी को हम बताएंगे छठे भाव से संबंधित पीड़ा के बारे में, अर्थात कोर्ट कचहरी, कर्ज, बीमारी आदि गुप्त दुश्मन आपके पैदा हो रहे हैं। छठा भाव जिन जिन चीजों से संबंधित आपको दुख देता है, छठे भाव का स्वामी लग्न में आ गया नाश कर देगा, छठे भाव का स्वामी चौथे में आ गया कर्ज से मुक्ति ही नहीं मिलेगी, छठे का स्वामी अगर दसम में आ गया तो नौकरी के लिए दर दर ठोकर खाएंगे। तो छठे भाव के स्वामी से संबंधित जो भी पीड़ा है उसका इलाज, उसका भाग्य बदलाव, परिवर्तन होगा सत्रह जनवरी को सूर्योदय से। तो अगर इस चीज से संबंधित आपको कोई दोष दुख है तो आप सत्रह जनवरी वाले में रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अट्ठारह जनवरी को हमने लिया है विवाह में बाधा, वैवाहिक सुख की कमी, संतान संबंधी चिंताएं, संतान की दिक्कतें, पंचम भाव और सप्तम भाव। हमने अट्ठारह जनवरी को पंचम और अष्टम भाव को पकड़ा है। इन भावों से संबंधित अगर दोष है, पत्नी के साथ या पति के साथ निभना नहीं, दोनों में एक दूसरे के प्रति भटकाव, दुराव, एक दूसरे के प्रति समर्पण की कमी, या इस तरह की जो भी चिंता आपको है, जो भी परेशानी आपको है, उससे निदान अगर चाहते हैं, उसका निदान चाहते हैं, उससे मुक्ति अगर चाहते हैं, तो भाग्य परिवर्तन सत्र अट्ठारह जनवरी को आपका स्वागत करेगा। बच्चा नहीं हो रहा है, कोई भी इस प्रकार की दिक्कत है, तो अट्ठारह जनवरी आपके लिए उपयुक्त है। उन्नीस जनवरी को हम ले रहे हैं शिक्षा संबंधी चिंताएं। विद्यार्थियों के लिए रामबाण है उन्नीस जनवरी को।
19 जनवरी को ऐसी किसी भी प्रकार की दिक्कत है तो आप जरूर आइए, आपका स्वागत करेंगे। संतान सुख की कमी, बच्चे का भटकाव या पंचम भाव ही प्रेम संबंधी चिंताओं के लिए भी, ये भी हम ले रहे हैं। लव लाइफ के लिए भी हम पंचम भाव को कंसीडर करते हुए उसी दिन 19 जनवरी को हम भाग्य परिवर्तन सत्र में इसका इलाज करेंगे, प्रयोग करेंगे, सुबह सूर्योदय से लेकर शाम 5 बजे तक। 20 जनवरी को हम लेंगे नौकरी और व्यवसाय से संबंधित समस्याओं की मुक्ति का इलाज। 20 जनवरी को अगर आप नौकरी में दिक्कत आ रही है, बार बार छूट रही है, टिक नहीं पा रहे हैं, या यथोचित आपको नौकरी में सम्मान नहीं मिल रहा है, षड्यंत्रों के शिकार हो जाते हैं, बॉस हमेशा डोमिनेट करता है, फ्रीडम नहीं है, सफोकेशन फील करते हैं, या पाँच सात महीने से खाली बैठे हैं, विदेश देश कहीं पर भी आपको जॉब को लेकर के किसी भी तरह की दिक्कत है, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं और एक एक दो दो नंबर से रह जाता है, तो एक दिन आपका है, वो दिन है, वो तारीख है 20 जनवरी। 20 जनवरी को प्रयागराज क्षेत्र में हम आपकी नौकरी के लिए आने वाले समय में जो भी दिक्कतें होंगी उसके समाधान का हम व्यवस्था करेंगे। रजिस्ट्रेशन कराना है, आने की आवश्यकता नहीं है, अगर आप आ सकते हैं तो आइए, नहीं आ सकते तो भी होगा, सामग्री आप तक हम भिजवाएंगे। 21 जनवरी को हम बहुत खास चीज लिए हैं, प्रेत बाधा, किया धरा आदि से संबंधित दिक्कतों से मुक्ति। ये चूंकि शनिवार रहेगा, मौनी अमावस्या रहेगा और अनोखा दिन रहेगा, ये याद रखिएगा। 21 जनवरी प्रेत बाधा, किया धरा, तंत्र बाधा, दुकान मकान, कोख बंधन आदि। आपको आभास होता है आपके आसपास कोई है, रात 3 से 4 के बीच में आंखें खुल जाती हैं, 2 बजे आंखें खुल जाती हैं, हमेशा मैला कुचैला रहने का मन करता है, बिना बात के रोने का मन करता है, अकेले बैठने का मन करता है। ये सब प्रेत बाधा के लक्षणों में है। निगेटिव एनर्जी आपके पास है, बार बार सेक्सुअल विचार आते हैं, सेक्स को लेकर के बार बार मन में विचार आते हैं, हमेशा अष्टम भाव आपका पीड़ित रहता है, पेशाब आदि से संबंधित दिक्कतें होती हैं, महिलाओं का बार बार गर्भपात हो जाता है। ये सब निगेटिव एनर्जी का इंपैक्ट है, अर्थात यही आपके लिए प्रेत बाधा, तंत्र बाधा, किया धरा आदि का सिम्टम बताता है, संकेत देता है। 21 जनवरी आपके लिए है। इसकी, इसकी जो रजिस्ट्रेशन की क्रिया है वो 20 को बंद हो जाएगी। अंतिम दिन 22 जनवरी को सुबह सूर्योदय से जो हम प्रयोग करवाएंगे वह धन संबंधी चिंताओं से मुक्ति का है। द्वितीय और एकादश भाव को हमने इस दिन कंसीडर किया है। धन की कमी, धनाभाव, अनावश्यक अपव्यय, धन का न रुकना आदि।
एक 22 जनवरी को इससे मुक्ति रविवार के दिन हम करवाएंगे, सुबह से लेकर शाम तक में। आप इसमें सम्मिलित हो सकते हैं, आ सकते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं आ सकते तो आप रजिस्ट्रेशन करवाकर पूरा फीस दे करके पूरा लाभ ले सकते हैं। तो आज हमने आपको बता दिया कि हम किस तारीख को क्या ले रहे हैं समस्या आपके जीवन की। इन सभी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो सातों दिन का रजिस्ट्रेशन भी आप करवा सकते हैं। हमने इसलिए अलग-अलग कर दिया जिससे आपके ऊपर बहुत ज़्यादा आर्थिक संकट ना पड़े, और इसको इस प्रकार से इसका करिकुलम हमने बना दिया। हर दिन बहुत अलग-अलग तरह के फिजिकल एलिमेंट्स हम सामने रखवाएंगे, अपने पंडितों के, ब्राह्मणों के हम दिखाएंगे आपको। तमाम चीज़ें हम प्रयोग में ला रहे हैं, तंत्र, पूरा तंत्र करवाऊंगा जिससे तत्काल आपको लाभ हो, तत्काल लाभ हो। और बहुत सारी क्रियाएं, एक्सपेरिमेंटल क्रियाएं जो हम खुद तुरंत बनाएंगे क्योंकि हम वही रहेंगे, वो सब हम करवाने वाले हैं। तो आप बिल्कुल चिंता मत करिए, जुड़े रहें हमारे साथ, आनंद उठाते रहें और भाग्य परिवर्तित करने के लिए प्रयास करते रहें पॉजिटिव वे में। फिलहाल इस कार्यक्रम को आप जितना हो सके शेयर कर सकते हैं अपने मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ। क्या पता किसके जीवन में कब क्या कल्याण हो जाए। तो मात्र ग्यारह हज़ार एक दिन का शुल्क है, उसमें आपको कुछ और नहीं करना है, कुछ लाना देना नहीं है। ग्यारह हज़ार डालिए और अपना इच्छित जो इच्छा है, जिस चीज़ की समस्या, जैसे अभी इक्कीस तारीख को हमने मौनी अमावस्या के दिन किया धरा वाला ले लिया है, तो आप इक्कीस वाले में तो ज़रूर ले लीजिएगा, वो दिव्य है। उसमें हम सामग्री देंगे, धागा देंगे, कील देंगे, तमाम चीज़ें देंगे, वो बताएंगे हम आपको। बस इतना ही जानिए कि कुछ बड़ा मिलने वाला है, तो देर मत करिएगा, करवा लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, ये प्यार हमारी शक्ति है। धन्यवाद।